एक तरफ यूपी में कांग्रेस गाय बचाओ किसान बचाओ यात्रा निकालकर योगी सरकार को घेरने की कोशिश कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री yogi adityanath ने सूबे के आला अधिकारियों को गौशालाओं और धान क्रय केंद्रों का औचक निरीक्षण करने का फरमान जारी कर दिया है। इसी क्रम में आज चंदौली के नोडल अधिकारी, वाराणसी के कमिश्नर और आईजी ने गौशाला और धान क्रय केंद्रों का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने गायों को गुड़ और चारा भी खिलाया।
शासन के निर्देश पर सभी नोडल अधिकारियों को उनके उनके आवंटित जनपदों में भ्रमण करने का निर्देश प्राप्त हुआ था। उसी के क्रम में आईजी साहब और मेरे द्वारा जनपद चंदौली में जो भी ऊपर से कार्यक्रम तय हुए थे, जिसमें कि एक बैठक जिला स्तरीय जितने भी हमारे मजिस्ट्रेट्स हैं पुलिस उनके साथ की गई। उसके पश्चात विभिन्न धान क्रय केंद्रों का निरीक्षण किया गया। उसके पश्चात हम लोगों ने कोविड नियंत्रण रूम और कोविड के आने वाले समय में जो वैक्सीनेशन होना है उसकी पूरी स्ट्रैटेजी और कोल्ड चेन का मुआयना किया गया। उसके पश्चात अभी हम लोग यहाँ पे मुगल चक जो वहाँ पे अस्थायी गो आश्रय केंद्र बना है उसकी व्यवस्था को देखा गया। उसके अलावा भी हम लोग के गाँव में जाके भ्रमण करके वहाँ पे गाँववासियों के साथ विभिन्न विकास एवं जो पुलिस के संबंधित बिंदु हैं उसके संबंध में वार्ता की गई। जो हम लोगों ने विगत कुछ दिनों में एक आध चीज़ों में जहाँ पे कमियाँ पाई गई थी इसमें संबंधित के विरुद्ध कार्रवाई भी हुई है। एक धान क्रय केंद्र पे एक बिचौलिए द्वारा धान बेचने का प्रयास किए जाने पे उनके द्वारा और केंद्र प्रभारी के विरुद्ध मुकदमा भी दर्ज किया गया है। आज भी कई धान क्रय केंद्र देखे गए हैं। तो कुल मिला के व्यवस्था सारी यहाँ पे बढ़िया चल रही है और जिस हिसाब से हम लोग चल रहे हैं, हम लोग का पूरी उम्मीद है कि हम लोग आने वाले समय में जो धान क्रय केंद्र का जो एक अभी कार्यक्रम चल रहा है उसको बहुत अच्छी तरीके से हम लोग संपादित करा पाएंगे।
आपको बता दें कि 2 दिन पहले भी कमिश्नर दीपक अग्रवाल ने चंदौली के धान क्रय केंद्रों का निरीक्षण किया था और क्रय केंद्र पर एक बिचौलिए को पकड़ लिया था जो धान बेचने आया था, जिसके खिलाफ केस भी दर्ज कर लिया गया है। इतना ही नहीं, इसके अलावा उन्होंने उन किसानों से बात भी की जो अपना धान बेच चुके थे।
हेलो, हाँ मैं कमिश्नर वाराणसी बोल रहा हूँ। नमस्कार, आप हौसला सिंह जी बोल रहे हैं? जी नमस्कार। मैं अभी एक सैयद राजा के धान क्रय केंद्र में आया हूँ। इसमें आपने धान बेचा था? कब बेचा था? एक महीने के लगभग।
ठीक है, बन जाएगा, मिल जाएगा, हो जाएगा।
अच्छा, 98 कुंटल बेचा था। इसमें आपको यहाँ पे बेचने में कोई दिक्कत आई, कोई कटौती हुई?
चलो बाद में बात करता हूँ।
मतलब कोई गंदगी के नाम से, छुनाई उनाई के नाम से कोई कटौती नहीं हुई? मतलब 98 कुंटल ही लेके आए थे, 98 कुंटल पूरा तौल गया आपका, पैसा आपको मिल गया?
पैसे खाते में आ गया, पूरा आ गया, तो आपको कोई दिक्कत नहीं हुई? जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
चंदौली के अलावा ऐसा ही नजारा देवरिया, झांसी सहित यूपी के ज्यादातर जिलों में मिला, जहां अधिकारियों ने फील्ड पर उतरकर गौशालाओं का हाल जाना, क्रय केंद्रों की सच्चाई जानी और जरूरी कार्रवाई भी की। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री योगी ने अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव और सचिव स्तर के अधिकारियों को लखनऊ से सीधे फील्ड में उतारा। हालांकि जांच के बाद योगी सरकार की तरफ से दावा किया गया कि अधिकतर जगहों पर इंतजाम दुरुस्त मिले हैं। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को यह अधिकार भी दिया है कि अगर किसी भी जगह गड़बड़ी मिलती है तो तुरंत कड़ी कार्रवाई की जाए। निरीक्षण करने के अलावा इन अधिकारियों को एक और जिम्मेदारी भी सौंपी गई है, जिसमें इन्हें जमीनी स्तर पर सरकारी तंत्र द्वारा किसानों से किए जा रहे संवाद का फीडबैक भी लेने को कहा गया है। चंदौली से उदय गुप्ता, देवरिया से राम प्रताप सिंह के साथ UP तक।